Reactions of metals with water. हम लोग ने जो रिएक्टिविटी सीरीज की थी मेटल्स की वही करे। कटरीना कैफ नाना के साथ कलकत्ता गई, मैंगो खाया, आलस आया, जेब्रा पे फेरी ली, पब में हाइड्रोजन, कप में mercury, silver, gold, platinum. So ये है तुम लोगों की रिएक्टिविटी सीरीज। इन सब मेटल्स का रिएक्शन करेंगे with water. So with water है तो हम लोग लिख देते हैं H two O plus H two O plus H two O सब में। अभी मैंने ये लास्ट वाले पार्ट में नहीं लिखा है, क्यों ये मैं बाद में बताती हूँ। पहले ये लिख, अभी ये बता देती हूँ कि ये तुम लोगों को याद है, ये स्टार्टिंग के three is most reactive and ये जो मिडिल वाले हैं they are medium reactivity वाले और नीचे वाले are least reactive. Okay, so reaction of metals with water में ऊपर के तीन कोल्ड water के साथ रिएक्ट करते हैं, इसलिए ऐसा लिख रही हूँ। स्टार्टिंग के तीन जो है they react with cold water, इसलिए टिक करके लिखा है they react with cold water and they form, क्या बनाते हैं, they form metal hydroxide plus hydrogen देते हैं। सो रिमेंबर यहाँ पे कंपाउंड्स अलग अलग बनेंगे, कुछ लोग कोल्ड water के साथ रिएक्ट करेंगे, कुछ कोल्ड water के साथ नहीं करेंगे, कुछ स्टीम के साथ रिएक्ट करेंगे, कुछ स्टीम के साथ भी रिएक्ट नहीं करेंगे। So the reaction of metals with water is not simple. हाँ, तुमको पहले रिएक्टिविटी सीरीज याद होनी चाहिए, फिर ये याद रखना है कि स्टार्टिंग के तीन हैं वो कोल्ड water के साथ रिएक्ट करके बनाएंगे मेटल हाइड्रोक्साइड एंड हाइड्रोजन देंगे। अभी रिएक्शन लिख रही हूँ मैं, स्टार्टिंग के तीन react with cold water, that is water only, formula वही रहेगा, देंगे मेटल हाइड्रोक्साइड, तो ये मेटल है के लिखा, हाइड्रोक्साइड मतलब ओ एच लिखने का, और देंगे प्लस तो लिख दिया हाइड्रोजन। वैलेंसीज करेंगे अभी हम लोग, के ओ एच ही होता है कि नहीं, ये प्लस वन है, ये माइनस वन है, नंबर सेम तो क्रॉस करने का नहीं। फिर एन ए कोल्ड water के साथ देगा, देखो यहाँ पे लिखा है मेटल हाइड्रोक्साइड, तो मेटल लिखने का हाइड्रोक्साइड होता है ओ एच, प्लस हाइड्रोजन तो लिख देने का प्लस हाइड्रोजन। फिर से वैलेंसी चेक करनी है तो ये प्लस वन है, ये माइनस वन है, तो क्रॉस नहीं करेंगे। Calcium will also react with cold water to form calcium hydroxide plus hydrogen. ये सही फॉर्मूला नहीं है, हमेशा वैलेंसीज देखनी है। This is plus two, this is minus one, पूरा ओ एच माइनस वन है तो टू भी पूरे के नीचे ही लगेगा, मतलब ऐसा ब्रैकेट करके पूरे के नीचे टू। तो ये है calcium hydroxide, sodium hydroxide, potassium hydroxide and gives hydrogen hydrogen. So starting three metals will react with cold water to form metal hydroxide and hydrogen. KOH, NaOH, COOH whole twice and will give hydrogens. Hydrogen is a gas, इसीलिए अप एरो दिखाना है।
अभी इनको करते हैं बैलेंस। एक के, एक के, दो हाइड्रोजन, यहाँ पे दो और एक तीन। अभी एक जगह इवन है और एक जगह ऑड है, अगर ऐसा रहेगा तो जहाँ ऑड है उसको इवन करना है, मतलब ये दो है, ये भी इवन है, ये एक हाइड्रोजन के वजह से ही सब गड़बड़ हो रहा है ना, तो इसके बाजू में मैं लिख दूंगी टू। अभी जैसे ही इधर टू लिखा के हो गया दो, तो इसके बाजू में लिख देने का टू। अभी वापस गिनो, दो के, दो के, हाइड्रोजन यहाँ पे दो है, यहाँ पे हाइड्रोजन देखो दो और दो चार, तो इसके बाजू में लिखने का टू, टू टू ज़ा फोर। Now count oxygen, तो ये दो ऑक्सीजन और ये दो ऑक्सीजन। फिर से यहाँ पे पहले दो हाइड्रोजन थे, यहाँ पे दो और एक तीन थे, और था एक जगह पे, इसलिए मैंने इसको इवन कर दिया बाजू में टू लिख के, बैलेंस हो गया रिएक्शन। नेक्स्ट वापस एक एन ए, एक एन ए, दो हाइड्रोजन यहाँ पे दो और एक तीन, मतलब इसके वजह से ऑड हो रहा है ना, तो इसके बाजू में लिख देने का टू, तो ये एन ए दो हो गया, तो इसके बाजू में लिख दिया टू। अभी वापस हाइड्रोजन गिनो, दो हाइड्रोजन यहाँ पे दो और दो चार, तो इसके बाजू में लिख दिया टू, तो टू टू ज़ा फोर। ऑक्सीजन है ये दो और यहाँ पे भी ऑक्सीजन है दो, बैलेंस। नीचे वाला एक कैल्शियम, एक कैल्शियम, दो हाइड्रोजन, यहाँ पे ये देखो ये दो है और ये दो चार, तो इसके बाजू में लिख दिया मैंने टू, ऑक्सीजन दो और यहाँ पे भी ऑक्सीजन दो, balance. So the first three metals of the reactivity series they react with cold water to form metal hydroxide and hydrogen. Next आएगा मिडल वाले एलिमेंट्स। अभी जो मिडल वाले मेटल्स है ये लोग कोल्ड water के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं क्योंकि ये मीडियम रिएक्टिविटी के हैं। They react with steam. So कभी कभी जानबूझ के क्वेश्चन आएगा, what happens when magnesium metal is dipped in cold water, तो लिखना है no reaction because magnesium metal does not react with cold water, it reacts with steam to form metal oxide. ये लोग मीडियम रिएक्टिविटी वाले कोल्ड water के साथ रिएक्ट नहीं करते, स्टीम के साथ रिएक्ट करते हैं, बनाते हैं metal oxide and hydrogen. Now see very, see very carefully, ऊपर वाले मेटल हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, लेकिन बीच वाले जो मेटल्स हैं वो स्टीम के साथ रिएक्ट करके मेटल ऑक्साइड बनाएंगे और हाइड्रोजन नहीं। स्टीम का फॉर्मूला भी सेम ही रखेंगे हम लोग, H two O. Obviously it is water but in gaseous state. So magnesium will react with steam to form magnesium oxide, जैसे यहाँ पे लिखा है metal oxide, and will give hydrogen. अब मैग्नीशियम ऑक्साइड का फॉर्मूला, वैलेंसीज देखो ये plus two minus two, so cross नहीं करेंगे। Aluminium will also react with steam to form aluminium oxide, तो पहले ए एल लिखने का और ओ लिखने का, प्लस हाइड्रोजन का एच टू। अभी वैलेंसी चेक करो, aluminium is plus three, oxygen is minus two, so cross हो जाएगा और ये हो जाएगा A L two O three.
Zinc, zinc will react with steam to form zinc oxide plus hydrogen. Same वापस वही होगा, ये प्लस टू है, ये माइनस टू है, नंबर्स सेम है, इसीलिए हम क्रॉस नहीं करेंगे। Next, iron reacts with water to form iron oxide plus hydrogen. अभी तुम लोग बोलोगे इसकी वैलेंसी because ये एसिड नहीं है तो iron is plus three and this is minus two, so बनना चाहिए F E two O three, but this is kind of rust, dehydrated rust, but it is rust. So steam के साथ कभी रस्ट नहीं बनता है, ये बनता है F E three O four. तो वैलेंसीज वही लिखना तुम लोग, थ्री और माइनस टू, लेकिन बाद में डबल कर देना। यहाँ पे टू था तो थ्री कर दिया, यहाँ पे थ्री था तो फोर कर देना। इसका नाम है, पहली बात तो ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है because iron का स्टीम के साथ ये रिएक्शन पूछते हैं because it forms F E three O four and इसका नाम है triferric tetraoxide and this reaction is reversible. मतलब आयरन स्टीम के साथ रिएक्ट करके F E three O four plus hydrogen देता है, एट द सेम टाइम ये दोनों लोग भी रिएक्ट करते हैं और वापस आयरन और स्टीम देते रहते हैं। द रिएक्शन इज रिवर्सिबल, मतलब रिएक्टेंट्स रिएक्ट करके प्रोडक्ट देंगे, प्रोडक्ट वापस रिएक्ट करके रिएक्टेंट्स देते रहते हैं। So it is a reversible reaction and iron reacts with steam to form F E three O four, that is known as triferric tetraoxide. Last वाला P B plus H two O देगा P.